आज दूसरे दिन NCB अनन्या से पूछताछ कर रही है। ये पूछताछ उस ड्रग चैट के मामले में है जो aryan khan के मोबाइल से NCB की team को मिली है। अब और डिटेल्स इस ड्रग चैट के बारे में आई है और अनन्या का NCB के सामने क्या हाल है, इसकी भी डिटेल्स सामने आई है। अकॉर्डिंग टू NCB सोर्सेस ये जो चैट है ये 2018 से 2019 के बीच की है। इस बीच तीन ऐसे मौके आए जब आर्यन और अनन्या के बीच ड्रग्स को लेकर चैट हुई। दो बार तो ड्रग्स लेने देने की बात हुई और तीसरी बार एक party में जाने के दौरान आर्यन ने अनन्या को कहा था कि तुम ड्रग्स लेकर आना। तो अनन्या ने कहा कि ठीक है, मैंने पहले ये ट्राई किया हुआ है। इसके अलावा दोनों ने एक दूसरे के साथ पेडलर के नंबर भी शेयर किए। यही कुछ चैट्स हैं जिनको लेकर अनन्या से पूछताछ की जा रही है। अकॉर्डिंग टू NCB सोर्सेस दो चार बार ये चैट्स हुई है और अनन्या ने अपना जवाब देते हुए कहा है कि ये जो चैट है ये ड्रग्स के मामले में नहीं है, बल्कि सिगरेट को लेकर उनकी आर्यन से ये चैट हुई थी, बाकी ड्रग्स वाली कोई बात नहीं है। इसी के बीच ये भी खबर आई कि अपनी पूछताछ शुरू होने से पहले NCB के office के जस्ट बाहर अनन्या अपने पिता चंकी पांडे से लिपट कर जोर जोर से रोई थी और उसके बाद ही वो पूछताछ के लिए अंदर गई। अनन्या घबराई हुई है, थोड़ी नर्वस है, सहमी हुई है कि पता नहीं एजेंसीज का काम करने का क्या तरीका है। जाहिर सी बात है वो इतने दिनों से आर्यन को लेकर खबरें मीडिया में देख ही रही है और आर्यन arrest हैं और 20 दिन उन्हें जेल में ऑलरेडी हो चुके हैं। ऐसे में आर्यन के सभी दोस्त उनके साथ वाले डरे हुए हैं। अनन्या के चेहरे पर यह डर साफ जाहिर है। खुद चंकी पांडे दोनों ही दिन अनन्या के साथ NCB office पहुंचे। आज अनन्या लेट पहुंची और आज अनन्या ने मीडिया से बचने के लिए ना सिर्फ घर का गेट उसको ढकवाया छातों से, इसके अलावा उन्होंने अपनी कार में भी शीशे के आगे न्यूज़पेपर लगा दिया ताकि कैमरास उन्हें कैप्चर नहीं कर पाए। हालांकि अनन्या की NCB office में घुसते टाइम की पिक्चर्स सामने आई हैं।